हेलो दोस्तों, मैं आप सभी का दोस्त संजीत सिंह Singh Ayurved में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। जैसे कि दोस्तों, बहुत दिनों बाद आप सभी के साथ राब्ता हो रहा है, क्योंकि हम कुछ नुस्खों को तैयार कर रहे थे तो उनके सोच विचार और रिजल्ट की वेट करते और आज रिजल्ट मिलने के बाद आप सभी के सामने आए हैं। जैसे कि दोस्तों, आप सभी ने हर एक नुस्खे का मेरे को रिजल्ट बताया और उसके फ़ायदे बताए कि हमें मिले हैं। तो दोस्तों, आज हमने एक बहुत ही बेहतरीन और कामयाब नुस्खा जो बहुत ही एक अलग ही तरीके से बनेगा, तो आज वो लेकर आया हूँ आपके पास, जो तनाव इंतशार में बहुत ज़्यादा काम करेगा और टाइमिंग में। क्योंकि दोस्तों, जैसे कि आपको पता है, सर्दियों के दिन चल रहे हैं, तो इन दिनों में हमारा खाना पीना बहुत अच्छा हो जाता है। हम दूध का सेवन ज़्यादा कर सकते हैं और हम कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो ताकतवर खा सकते हैं सर्दियों में। तो ये एक कोरिक तौर पे टाइमिंग के लिए हमने एक नुस्खा बनाया आप सभी के लिए, जिस दोस्त के शरीर में थोड़ी बहुत जान होगी तो अगर वो दोस्त महीने में पंद्रह दिन इस कैप्सूल का सेवन कर लेता है, और इस कैप्सूल का नाम हम सभी ने मिलकर रखा है तनावी इंतशारी कैप्सूल। और मैं आपको आगे बता दूंगा कि पंद्रह दिन भी किस तरीके से खिलाना है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बढ़ते हैं कि इसको बनाना कैसे है। सबसे पहले आपने साफ खरा तीन शुद्ध किए हुए ले लेने हैं। आपने लस्सी में आपको जैसे हर बार सिंह साहब जी ने भी दिखाया है, बताया है कैसे इनको धोना है, सुखाना है, उस प्रकार आपने 50 ग्राम आपने खरा तीन ले लेने हैं। शुद्ध कुचला ले लेना है आपने दोस्तों 15 ग्राम।
और उसके बाद दोस्तों आपने लेना है अक्कर करा रानी। ठीक है दोस्तों, अक्कर करा रानी 25 ग्राम, पीपल छोटी ये आपने लेनी है 28 ग्राम, और जवित्री लेनी है आपने 45 ग्राम, और जायफल 40 ग्राम, सौंठ 50 ग्राम, रेगमाही ओरिजिनल बढ़िया वाली 40 ग्राम। अब ध्यान से एक बात सुने दोस्तों कि मैंने इनकी आपको क्वांटिटी बता दी कि आपने किस किस सामान की किस किस तरीके से कितना कितना लेना है। अब जो शुद्ध कुचला आपने लेना है, इसको आपने कपड़ छान करना है, और जितना और मटेरियल है उनको भी आपने छान करना है। वो चाहे छलनी से कर ले, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन कुचला और रेगमाही आपने कपड़ छान करनी है और खरातीन। और एक बात का ध्यान रखें कि जो आप रेगमाही लोगे उसको अंदर से आपने साफ कर लेना है और धूप में अच्छे से सुखा ले कि ये सलाब ना खाए कोई भी मटेरियल। जैसे कि आपको पता है कि ये सलाब खा जाते हैं, गीले हो जाते हैं उनको पीसने के बाद, सलाब से छोड़ते हैं जवित्री, जायफल। तो इस प्रकार आपने इन चीज़ों का ध्यान रखना है। दोस्तों आगे की क्या प्रोसेस है, जब इनको पीस कर आप मटेरियल को तैयार कर ले एक समूह, इस प्रकार आप तैयार कर लेंगे। ये देखिए, ये हमारे पास अभी तैयार है समूह। तो मैं आपको बताता हूँ कि इसमें आगे आपने क्या करना है। आपने महाराष्ट्री वरांडी लेनी है आपने, इस प्रकार देखिए महाराष्ट्री वरांडी लेनी है आपने, और ये सारा मटेरियल एक खरल में लेकर थोड़ी थोड़ी उसके अंदर डालती जानी है और खरल करते जाना है। वरांडी आपने इसके अंदर डालनी है थोड़ा थोड़ा और खरल करते जाना है। जब 500 ml से ज़्यादा आपकी इसके अंदर जज़ब हो जाए वरांडी, तो आपने इसको सुखाने लेना है। सुखाने के बाद इसको आपने ले लेना है और इसको आपने छान लेना है।
और जो मटेरियल थोड़ा सा बच जाएगा, उसको फिर पीस कर फिर रख लें, उसी के अंदर डाल लें। और उसके बाद दोस्तों, आपने इसके अंदर डालनी है पान वाली चांदी पाँच ग्राम। ठीक है दोस्तों, तरीका आपको सिंह साहब जी ने बताया था पहले भी तो इसके अंदर पाँच ग्राम आपने चांदी डालनी है पान वाली। और मोती पिष्टी डालनी है तीन ग्राम। ठीक है दोस्तों तो आपने इस प्रकार इन चीज़ों को इसके अंदर डालकर इसके इस प्रकार कैप्सूल भर लेने हैं और ये आपका नुस्खा तैयार है। कई दोस्त कह रहे थे हमें कोई सस्ता सा और बेहतरीन कोरी तौर पे ही काम करने वाला जो हमारे शरीर को नुकसान ना दे। देखिए, एक तो पहली बात उठती है कि कोई भी आयुर्वेदिक दवाई या नुस्खा आपको नुकसान नहीं देता अगर आप परहेज सही से करें। तो दोस्तों, आपके लिए एक ये सस्ता और बहुत ही बेहतरीन नुस्खे, अब ऐसे ही मैं आपको चार पाँच दिनों में और दूंगा, तो इसको तैयार करें। इसी के नुस्खे की वेट में हमने इतने दिन कोई वीडियो आपको अभी यूट्यूब पर नहीं दी। हमें इस कैप्सूल का अच्छा रिजल्ट मिला तो सोचा कि आप सभी के पास ये दे दिया जाए। तो आपने पूरी सावधानी से अच्छे से बढ़िया सामान लेकर इसको बनाना है। इसको घर पे कोई भी बना सकता है। तो इस नुस्खे को तैयार करें और इसका 500 सौ का कैप्सूल भरें और सुबह खाना खाने के दो घंटे बाद एक कैप्सूल दूध के साथ दे दें। और दोपहर को उस इंसान को बोल दें जिसको भी आप ये कैप्सूल दोगे चाहे आप खुद खाओगे, उसको ये बात बोल दें कि आपने तीन केले खाने हैं दोपहर को तीन बजे या दो बजे, और शाम को छः बजे वो फिर दोबारा एक से दो गिलास दूध पी ले। और एक बात का और ध्यान रहे कि उस इंसान से एक बात और पूछनी है कि उसको जब पूरी प्यास लगे, उसका गला सूख जाए, सिर भारी हो जाए, तो उसको कहना है पानी का सेवन ना करे, वो खूब दूध का सेवन करे। तो सौ परसेंट क्या हजार परसेंट गारंटी से मैं कहता हूं कि इस नुस्खे का आपको रिजल्ट मिलेगा टाइमिंग में, जब भी किसी ने हम बिस्तरी करनी है। तो ये बहुत ही अच्छा सा और छोटा सा नुस्खा मैंने आपके सामने आज दोस्तों रख दिया है। और बहुत बहुत शुक्रिया मेरे दोस्तों कि आप हमारे साथ लगे हुए हैं। तो बहुत दोस्तों के मैसेज आए कि सिंह साहब जी, संजीत जी, आपकी कोई वीडियो नहीं आ रही, तो भी आप वीडियो डालता रहे करें कि हम नुस्खों को आगे के आगे बनाकर उनके रिजल्ट लें। तो बहुत खुशी हुई आपका इतना प्यार देखकर। दोस्तों अब आपके सामने बहुत अच्छे अच्छे नुस्खे आएंगे और बहुत ही छोटे छोटे।
तो इसलिए आप दोस्तों इस नुस्खे को तैयार करें और इसका फ़ायदा उठाएँ। और दोस्तों एक बात और, अगर इस नुस्खे को और ज़बरदस्त बेहतरीन बनाना हो तो इसके अंदर आप इस दवाई का जो आपने तैयार कर लिया है उसमें से सिर्फ 10 ग्राम ले लें, उसके अंदर शुद्ध सुमलफार डाल दें आप 4 ग्राम, और इसके अंदर डाल दें आप कस्तूरी 1 ग्राम, और इसके आप हज़ार एम जी का एक कैप्सूल भर लें, और वो उस इंसान को दें जिसकी उम्र 45 साल है। तो इसका बहुत ही बढ़िया रिजल्ट दोस्तों आपको मिलेगा। तो बहुत बहुत शुक्रिया मेरे दोस्तों, इस नुस्खे का फ़ायदा उठाएं और इसी तरीके से आपका जो प्यार आप मुझे दे रहे हो तो मेरे को बहुत बहुत खुशी है कि आप सभी दोस्त हमसे मिले हुए हैं, मुझे इतना प्यार दे रहे हैं, मेरे नुस्खों को बनाकर आप फ़ायदा उठा रहे हैं। देखिए ये सिंह साहब जी के नुस्खे मैं धीरे धीरे आपको ऐसे ही देता जाऊंगा, तो आप इन नुस्खों का फ़ायदा उठाएं। और जिस दोस्त के शरीर में गर्मी नहीं है उसकी तकरीबन तकरीबन आधे घंटे की टाइमिंग पक्का होगी और वो 8 से 9 बार अपना हम बिस्तरी कर सकता है। इस चीज़ का भी ध्यान रखें। और कुछ दोस्तें उनके लिए या सभी के लिए एक ही बात है, देखिए सोहन लाल जी से कंटैक्ट रखें सभी, और हमारे और भी दोस्त जो जुड़े हुए हैं इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, यूएसए के, कनाडा के। तो देखिए आज सभी के लिए एक बहुत ही अच्छे चीज़ लेकर आया हूं मैं कि हमने शनिवार और इतवार आप सभी के लिए सभी दवाइयों पर ऑफर रखे हुए हैं। हमने सोहन लाल जी से सलाह करी थी इस बारे में, तो उन्होंने कहा था कि लॉकडाउन या वैसे भी अब सभी दोस्तों के काम बंद हैं, तो हम अब सिर्फ दवाइयाँ उनको ऑफर पे ही देंगे, चाहे हमारी जितनी बड़ी मेहनत लगी हो, कि हम सारी दवाइयाँ सस्ते में देंगे। जैसे कि कुछ दवाइयों के मैं रेट आज आप सभी के सामने बताना चाह रहा हूँ, जैसे कि हनीमून कोर्स की गोलियाँ, पत्थरलिंग कोर्स की गोलियाँ और सिंगरफ गोलियाँ, बलवान गोलियाँ, इन सभी का रेट हमने कम कर दिया है। ये सभी दवाइयाँ हमने बिल्कुल कम रेट की कर दी हैं, आम से आम इंसान भी अब ले सकता है। तो जो दोस्त लेना चाहता हो वो सोहन लाल जी से कांटेक्ट करें। हर शनिवार इतवार को आपको हर एक दवाई आधे से भी आधे रेट में मिले करेगी। और दूसरी बात, जो सा रोशन नाइट कैप्सूल था, ये उसके मुकाबले में भी बेहतरीन काम करेगा। ये भी सिंह साहब जी का नुस्खा था तो आप साहब ने रख दिया मैंने। बस इसके रिज़ल्ट की वेट थी, वो मुझे मिल गया। तो आज फिर मैंने सोचा कि आप सभी को बता दिया जाए। तो इसका फ़ायदा उठाएँ मेरे दोस्तों, और इसी तरीके से प्यार बनाए रखें। धन्यवाद दोस्तों।